नमस्कार, प्रणाम, स्वागत है आपका प्यार से चैनल Techby SP में। उत्तर प्रदेश संविदा कर्मियों के लिए आज की क्या अपडेट है, मैं आप लोगों को लाइव दिखाऊंगा प्रूफ के साथ। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरा छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे अभी तक नए हैं तो चैनल को लाइक कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जो है दबा लीजिएगा। इससे क्या होगा, उत्तर प्रदेश के संविदा कर्मियों से जितनी भी अपडेट आएंगी सबसे पहले आपको देखने और सुनने को मिलेगा। तो जैसा कि प्यारे साथियों आप सभी को पता है, उत्तर प्रदेश सरकार आए दिन कोई ना कोई बयान उत्तर प्रदेश संविदा कर्मियों को हित में ले रही है। जैसा कि अभी आपको मैं बता देना चाहता हूँ, ब्रजेश पाठक जी की बात बात कर लेता हूँ। तो उन्होंने साफ तौर पे खुलासा किया था कि उत्तर प्रदेश में संविदा कर्मियों का नियमितीकरण प्रक्रिया जो है बहुत जल्द शुरू होने वाली है। और कितने साल के अनुभव रखने वाले संविदा कर्मियों का, जिनका अनुभव दस साल का हो चुका है, उन सभी संविदा कर्मियों का जो है नियमितीकरण प्रक्रिया उत्तर प्रदेश सरकार जल्द शुरू कर रही है। और बात करते हैं एन एच एम कर्मचारियों का जो धरना प्रदर्शन तीस जुलाई को होने वाला है, उसको लेकर के सरकार बौखला गई है, डर सी गई है कि धरना प्रदर्शन देने के पहले पहले जो है उत्तर प्रदेश सरकार कोई बड़ा फैसला उत्तर प्रदेश संविदा कर्मियों के हित में लेगी। माननीय योगी जी आदित्यनाथ जी की बात की जाए तो उन्होंने मीडिया के जरिए खुलासा करके कहा था कि 25 जुलाई तक जो है जहां तक संभावना है नियमितीकरण लिस्ट जारी कर दी जाएगी। साथ ही साथ उन्होंने यह भी बताया था कि 25 जुलाई को जो है कोई ना कोई विभाग का नियमितीकरण आदेश जारी हो जाएगा। बस जैसे अब तक आप लोग धैर्य बना करके रहे हैं, इसी तरह से आप लोग धैर्य बना करके रहिए। कुल मिला करके देखा जाए तो सरकार का टारगेट सिर्फ एक ही है कि किसी तरह से धरना प्रदर्शन को रोका जाए और आप लोगों के नियमितीकरण को भी पेंडिंग में रखा जाए। बस प्यारे साथियों, मीडिया के जरिए आप लोगों को हवाला दिया जा रहा है कि आप लोगों का नियमितीकरण आदेश जारी हुआ है, लेकिन अभी तक कोई भी नियमितीकरण आदेश जारी नहीं हुआ। हाँ, ये सच है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने सारे विभागों से जो है डाटा कलेक्ट कर लिया है और ख़ास तौर पे जो है आप लोगों के नियमितीकरण को लेकर के ही जो उत्तर प्रदेश सरकार की मंशा है, आप लोगों को नियमित करने के लिए ही डाटा कलेक्ट करवाया है। लेकिन आप लोगों का नियमितीकरण प्रक्रिया जहां तक लग रही है अब वह पंद्रह अगस्त तक खींची जा रही है। यानी पंद्रह अगस्त तक जो है आप लोगों का नियमितीकरण आदेश जारी होने की पूरी की पूरी संभावनाएं जताई जा रही हैं। रही बात आप लोगों की कि राज्यपाल की क्या मंजूरी मिल चुकी है, तो जी हाँ प्यारे साथियों, उत्तर प्रदेश के संविदा कर्मियों के लिए राज्यपाल की तरफ से कोई भी दिक्कत की परेशानी की बात नहीं है। उन्होंने साफ-साफ, राज्यपाल जी ने साफ-साफ कहा है कि फाइल जैसे ही मेरे पास आएगी वो समझो उत्तर प्रदेश के संविदा कर्मियों का नियमितीकरण प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, इसमें किसी भी प्रकार का डाउट नहीं है। छः लाख ऐसे संविदा कर्मी होंगे जो उत्तर प्रदेश में संविदा पर कार्य करते हैं और उनको उत्तर प्रदेश सरकार जो है सरकारी कर्मचारी का दर्जा देगी। रही बात सैलरी की, तो मैंने आप लोगों को बताया था कि आपकी जो सैलरी होगी वो चालीस हज़ार प्लस की आपकी सैलरी होने वाली है। I hope मेरा वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय उत्तर प्रदेश।